व्यक्ति ज्ञान की शोध में है, पर सच्चाई यही है कि वो ज्यों-ज्यों वह ज्ञान को खोजता है, त्यों-त्यों उसे ज्ञान दूर भागता हुआ दिखाई देता है। ईश्वर को बुद्धि के द्वारा नहीं प्राप्त किया जा सकता, तो भी उसके लिए वह बुद्धि का प्रयोग कर रहा है। फिर वह उसका फल देखने के लिए भी बहुत व्याकुल है। कर्म के फल की आशा न रखने का अर्थ यह नहीं कि फल मिलेगा ही नहीं, बल्कि सच्चाई तो यही है कि कर्म कभी भी निष्फल नहीं जाता है। और संसार की विचित्र रचना ऐसी रहस्यमयी है कि यही समझ में नहीं आता कि इस वृक्ष का तना कौन सा है और शाखा कौन सी। तब फिर अनेक मनुष्यों के अनेक कर्मों के समुदाय के सम्मिलित फल में से एक व्यक्ति के कर्म के फल को भला कौन छांट सकता है और हमें इसका अधिकार भी क्या है। एक राजा के सिपाही को भी अपने किए के फल जानने का अधिकार नहीं होता, तो फिर हमें जो कि संसार के सिपाही हैं, अपने कर्म के फल को जानकर क्या करना है? क्या यही ज्ञान काफ़ी नहीं है कि कर्म का फल अवश्य मिलता है?
राघव राजा राम पतित पावन सीताराम।